नमस्कार दोस्तों, मैं kinjal choudhary स्वागत करता हूं आप सभी का PathFinder पर। दोस्तों, जहां दुनिया में एक तरफ डेल्टा, डेल्टा प्लस जैसे कोरोना वायरसेस के वेरिएंट्स का प्रकोप छाया हुआ है, वहीं University of North Carolina Gillings School of Global Public Health से एक बहुत अच्छी न्यूज आ रही है। दोस्तों, यहाँ के साइंटिस्ट ने एक ऐसा वैक्सीन इन्वेंट किया है जो कि सिर्फ सार्स कोव टू और उसकी कई वेरिएंट से ही प्रोटेक्ट नहीं करेगी, बल्कि कोरोना वायरस के अन्य प्रकार जो कि ग्रुप टू बी कोरोना वायरस हैं, जिनको सार्बेको वायरसेस भी कहा जाता है, ये उनसे भी प्रोटेक्ट करेगी। दोस्तों, ये एक प्रकार का यूनिवर्सल कोरोना वायरस वैक्सीन होगा जो कि फ्यूचर में भी आने वाले animal to human transmitted corona viruses से प्रोटेक्ट करेगा। दोस्तों, ये फाइजर या मॉडर्ना के वैक्सीन की तरह ही एक एमआरएनए वैक्सीन होगा, किंतु इसमें कई प्रकार के कोरोना वायरसेस के एमआरएनए डाले जाएंगे। इसका परीक्षण अब तक चूहों में सक्सेसफुली हो गया है और यह अनुमान लगाया जा रहा है कि दो हज़ार बाईस तक इनका क्लिनिकल ट्रायल्स इंसानों में भी शुरू हो जाएगा।